हाई गाईज वेलकम बैक तो माई चैनल मेरा नाम है प्रियांका और अस्वागत है आज सभी का मेड चैनल पर आज हम बात करने वाले हैं प्रोडक्ट के बारे में जिसने मुझे बहुत मदद की है मेरे लिप के पिग्मेंटेशन को रिप्ड्यूस करने में हटाने में कम करने मेरे कर आप लिप्डीयोस देखो एक महिने पुराने और उससे भी पहले के तो आपको दिखेगा कि मेरे लिप काफी पिग्मेंटेड थे और जाता से लादा वीडियो बेंडो डा मेकप ही आती हो तो आपको और ज़िएल जो मेरे लिप्स का कलर था वो नज़र आईगा त जो यूसको यूस करने के बाद से मेरे लिप्स में काफी चाह जाया है। जी जाए ड्राइस्किन हट गई है थो अखी हटार रेगुलर यूस करने के वज़े से काफी जो pigmentation थी मेरे लिप्स के ऑटर कॉornas पे प्पी। पिग। तो वह भी काफी हट था कम हो गई हो तो मैं एक ऐसी बंदी हो जिसको थोड़ा से हमोगी डिफिशेंसी रहती है तो मैं लिप्स हमेशा थोड़ा से डाक हो जाते हैं I don't know what is the reason but मेरा लिप्स थोड़ा हमेशा डाक रहता है तो मुझे हमेशा लगता था यार कि पहले जब मैं थोड़ी सी जवान थी या थोड़ी बच्ची थी तो मेरे लिप्स बहुत बहुत बिंग थे and eventually वो ब्लाक होते चाहरा और हम मैं से कई सारे लोग मतलब मैं क्या बोलू कितनी परसेंट जनता मैं नहीं बता सती exactly but yes maximum लोगों को pigmented lips की problem होती है तो वोज हम सॉल्फ करेंगे यह जो product है यह genuinely work करता है आप लोगों को पता है कि मैं कभी भी किसी product के बार में ऐसे बात नहीं करती until and unless मुझे अच्छी नहीं लगे and I have gained that trust from you चलिए इस वीडियो को शुरू करते हो से पहले आप सब्सक्राइब कर लिजे मेरे चैनल को और उसके बाद देखते हैं यह product किया है और आपके lips को कैसे मदब कर सकता है तो चलिए तो एस कुछ दिनों पहले मुझे एक brand ने product भेजा बेला बीटा और अपने यह निको आपको काफी सारे वीडियो से यूट्यूब पेसे related मिली रहोंगे बट मैं आपको एक genuine review share करूंगी इस product का यह कोई भी sponsored video नहीं है और मैं बिल्कुल भी for the sake of making a video बात नहीं कर रही हूँ तो अगर आप देखो तो यापे mentioned है कि यह जो है एक lip scrub है जो exfoliate करता है और dark skin आपकी argan oil, mango butter, cocoa butter, vitamin E, glycerine, beeswax, amazing तरा की चीज़े है अदर natural sweetener है तो थोड़ा सा मीठा सा लगता है and directions to use यह पे दे रखे, apply scrub to your lips and massage in circular mesh motion, let it sit for 1-2 minutes and then wash off check ingredients for allergies, 20 gram product है और यह जो product है, यह 100% vegetarian है, cruelty free है, और क्या बोलो मैं, I'm really impressed, इसका price 6.99 और shelf life 2 years, बाकी सारी details आपको इसके box में मिल जाएगी तो यह किसी particular box में नहीं आता है यह जो product है वो बिल्कुल ही, यह brand बिल्कुल और और चीज़े बनाती है, तो इस तरह के जो है पाउच में भेस्ती है, यह पाउच में रगीला हो गया है तो कुछ ऐसी सी packaging थी, ऐसे कुछ अंदर आप देखरों मैंने काफी हत्तक यूज कर लिया है और मैं आज आप लोगों के सामने इसको यूज करके दिखाऊँगी कि आपको कैसे इसको यूज करना है और यह कैसे work करता है तो गाईस यह जो है scrub की consistency कुछ इस तरह है अगर आप में देखो तो मेरे lips काफी pigmentation मेरे lips की हट गई है काफी हट तक काफी जादा मतलब pigmentation रिडियोस हुए तो आपको क्या करना इस तरह इस product को लगाना है एक मिनिट तक, दो मिनिट तक, एक-दो मिनिट तक मसाज करना है और हमें इसको वाश करके वापस आदे हुए आप देखरो मेरे lips में कुछ भी नहीं लगा है आप में को मैं जूम अप दे देती हूं बिल्कुल कुछ भी नहीं लगा है तो अगर आप नोटिस करें तो फर्स्ट ताइम जो वापस को यूज करेंगे तब सही अपको difference दिखेंगा कोई भी ऐसा दुनिया में product नहीं है स्मोकर्स के लिए भी यह बहुत अच्छा है जिनका थोड़ा सा दॉक्निस का प्रॉब्लम रहता है वरत अब सालों से उनको भी हेल्प करेगा तो यह एक और बेनिफिट देगा कि आपके लिप्स का जितना ड्राई जो हाप पर राई पैचे सुजाते है जो ड्राईने सु प्रॉब्लम है और अब सच्मे इसको रिमूफ करना चाहते हो तो आइ थिंग यूशुद डेफिनली गिफ दिस वन अट्राई इस नॉट इस प्रोड़क ने है इसलिए मैं आपको बता रही हूं इसको यूज करने के इमीडिटली बाद आपको थोड़ा सा फील होगा कि आ लिप्स को ब्राइट करने में आपकी बहुत हर्प करेगा ताट वस अल अबाद टोटी इस वीडियो मैं इतना ही बात करना चाहती थी इस प्रोड़क के बारे में आई विल सी यू इन मैं नेक्स वन तिल देन टेकर बाबाई लॉट्स अफ लॉफ सब्सक्राइब बेल इक करें इंस्टरग्राम पर फॉलो करें तक कि मैं आज कल वाप पर बहुत सारे नहीं नहीं थारा कि अमेजिंग कंटेस्स करने लगी हूँ और यस आई विल सी इन मैं नेक्स वन तिल देन जिके बाबाई